आप सभी का स्वागत है मेरे चैनल पर। मैं हूं डॉक्टर मनदीप। दोस्तों, आज हम बात करेंगे कि arthritis होता क्या है, ये क्या चीज़ है, ये क्या बीमारी है। और कई लोग इसको arthritis को rheumatoid arthritis के नाम से भी जानते हैं। ये क्या बीमारी होती है? और कई लोग इसको मैं देखता हूँ ऑनलाइन सर्च कर रहे होते हैं कि काफ़ी आम लोगों को इसका नाम नहीं पता होता है कि डॉक्टर के पास जाते हैं, डॉक्टर बोल देते हैं उनको rheumatoid arthritis है आपको, तो उनको समझ ही नहीं आता है उनको बीमारी क्या है, तो वो ऑनलाइन सर्च करते हैं रोमांटिक arthritis के नाम से। तो ये रोमांटिक arthritis कोई बीमारी नहीं होती है, rheumatoid arthritis है, यही एक बीमारी होती है जो आज हम डिस्कस करेंगे ये चीज़ क्या होती है। दोस्तों, arthritis है जिसको हम rheumatoid arthritis बोल देते हैं, ये एक ऐसी बीमारी है जो हमारी बॉडी, हमारा शरीर खुद बीमारी पैदा करता है। तो इसीलिए आप जानते हैं कि अगर किसी को arthritis गठिया हो गया है तो उसका कोई इलाज नहीं हो पाएगा और उसकी बढ़ती उम्र के साथ बहुत ज़्यादा हालत ख़राब होने वाली है, क्योंकि हम उन बीमारियों को तो बहुत जल्दी ठीक कर लेते हैं जो किसी बाहर से किसी कारण से बनी हो, हमारे शरीर में आई हो। जब हमारा शरीर ही अपने शरीर को खाने लग जाए, ऐसी कई सारी बीमारियां हैं, उनमें से एक rheumatoid arthritis है। तो इसका भी आयुर्वेद और होम्योपैथी में इलाज है, वो हम बाद में डिस्कस करेंगे। पहले हम जान लें कि आपको arthritis है या नहीं है, आपको rheumatoid arthritis से आप पीड़ित हो या नहीं हो। तो rheumatoid arthritis से या arthritis से आपके हाथों में सबसे पहले कईयों का नोट होता है कि उनकी उंगलियों में प्रॉब्लम आना शुरू होती है, हाथों के जोड़ों में, उनकी कलाइयों में, उनके फिर घुटनों में। कई लोगों के पैरों से शुरू होता है arthritis, पैरों की उंगलियों में से, अंगूठे में से, कई लोगों के और कोई हिस्से में से भी हो सकता है, गर्दन में से भी हो सकता है, कमर में भी हो सकता है और कूल्हे की हड्डी से भी हो सकता है। तो इनमें से लक्षण क्या रहेंगे कि आपको पता लगे कि arthritis कैसा होता है, कैसे पकड़ेंगे हम। इन सभी के लक्षण एक जैसे होंगे कि पेन कम्स एंड गो होगा, आपका दर्द आएगा, 3-4 दिन रहेगा, फिर 15-20 दिन महीने के लिए गायब हो जाएगा, फिर 3-4 दिन रहेगा, फिर एक महीने के लिए गायब होगा, फिर 15 दिन रहने लग जाएगा, 15 दिन गायब रहेगा, फिर पूरा महीना ही, पूरी उम्र ही चलता रहता है दर्द। ये इसका एक लक्षण नहीं है कि arthritis हो सकता है। दर्द सुबह के समय ज़्यादा होता है और जब ठंड के दिनों में दर्द बढ़ जाता है जोड़ों में, चाहे हाथ हो चाहे घुटने हो, और गर्म दिनों में दर्द कम हो जाता है। और जैसे ही सुबह उठते हो आप, तब आपकी सारी बॉडी जिस हिस्से में arthritis डेवलप हुआ, हाथों हो, आपकी घुटने हो, पैरों, वहाँ पे सुबह उठते बहुत ज़्यादा दर्द होगा। जैसे ही आप काम करने लग जाएंगे आपकी बॉडी गर्म होगी, आपके शरीर में गर्मी बढ़ेगी, काम करने से दर्द गायब हो जाएगा, फिर सारा दिन आप सही रहते हो। तो ये भी एक लक्षण हो सकता है arthritis आपको है। और काम करने से गर्मी शरीर में जब पैदा होती है इसका दर्द कम हो जाता है। महिलाओं में ये बहुत जल्दी देखने को मिलता है और कई बार तो 10 साल की बच्चियों में भी ये देखने को मिल जाता है, पुरुषों में भी ये होता है। तो ये कुछ arthritis के लक्षण हैं। इससे सारे शरीर में बहुत सारी दिक्कतें आती हैं। जैसे कि कई लोग सोचते हैं कि ये सिर्फ जोड़ों के दर्द की ही बीमारी है, ऐसा नहीं है। arthritis से आपकी दिमाग की सेहत के ऊपर भी असर पड़ता है, आंखों की सेहत के ऊपर भी असर पड़ेगा, गुर्दों की सेहत के ऊपर भी असर पड़ता है और दिमागी और शारीरिक दोनों ही अलग अलग बीमारियां कई तरह की शरीर में बन जाती है। तो ये अकेला जोड़ों से नहीं है, आपको arthritis आंखों में जाकर आंखों में सूखापन भी रह सकता है और कई विटामिन की भी कमी हो जाती है, जिसके बाद घबराहट है, धड़कन बढ़ना, बहुत सारी बीमारियाँ आ जाती हैं। अब चलते कि arthritis का ये बीमारी आपको होगी है, पता लग गया कि ये क्या चीज़ होती है, जोड़ों के दर्द के बिना भी आपको ये ये परेशानियां हो सकती हैं। तो इसका कैसे पता करें कि ये आपको arthritis ही है या rheumatoid arthritis आपको हो गया है, कैसे पता करें ये कैसे आपको होया है? आपको टेस्ट होंगे, anti-CCP करवाना पड़ता है, अगर पॉजिटिव है तो आपको arthritis हो गया है, rheumatoid arthritis आपका RA factor positive है, ESR बढ़ा रहता है, ASO आपका पॉजिटिव आ गया, CRP बढ़ा हुआ है, तो आपको ये कंफर्म हो जाएगा कि आपको arthritis, rheumatoid arthritis हो गया है। होप है आपको पता लग गया होगा ये क्या चीज़ होती है, शरीर ही इस बीमारी को पैदा करता है, क्या लक्षण होते हैं इसमें, कैसे लक्षण होते हैं, सारा हमने डिस्कस किया है और क्या क्या इसके और शरीर पे असर होते हैं और कैसे हम इसको पता करेंगे कि आपको arthritis, rheumatoid arthritis हो गया है। तो होप है आपको समझ आ गया होगा क्या चीज़ होती है ये। अब चलते हैं ट्रीटमेंट इसके कई तरह के हैं। इंग्लिश दवा जो खा रहे हैं वो arthritis, rheumatoid arthritis को ठीक नहीं कर पाएंगे, क्योंकि अंग्रेजी दवा खाने में आपको दो तरह की दवाई मिलती हैं। एक तो आपको दर्द की दवा मिलेगी जो पेट दर्द वाला भी खा सकता है, सिर दर्द वाला भी खा सकता है, उसको जो बीमारी से कोई लेना देना नहीं है, मेन बीमारी से। तो मेन बीमारी के इलाज के लिए आयुर्वेद और होम्योपैथी के लिए बहुत ही बढ़िया ट्रीटमेंट है। तो ट्रीटमेंट के लिए हम आगे नेक्स्ट वीडियो में बात करेंगे कि क्या ट्रीटमेंट हो सकता है आयुर्वेदा में, और एक वीडियो बनाएंगे होम्योपैथी में, और आगे डिटेल में भी बात करेंगे कि कैसे इसको घरेलू उपाय से भी हम ठीक कर सकते हैं। तो इसके बिना ही मेरे चैनल पर बहुत सारे हेल्थ टॉपिक्स पर वीडियोज़ है, गठिया, allergy, asthma, cancer, brain tumour, कैसे हम HIV AIDS का ट्रीटमेंट करते हैं, कैसे हम परमानेंटली थायराइड, डायबिटीज़ का ट्रीटमेंट कर सकते हैं, हार्ट के वाल्व बिना बदलवाए कैसे इलाज कर सकते हैं, हार्ट की एफिशिएंसी किसी कम है, वाल्व रिप्लेसमेंट से कैसे बच सकते हैं, वो सारी वीडियो देख सकते हैं। जिन लोगों ने सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर लें, बेल को दबाकर नोटिफिकेशन ऑन कर लें ताकि आप तक हर रोज़ ऐसी नई लेटेस्ट वीडियो पहुँचती रहे। कोई सवाल हो तो नीचे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया।